नमस्कार साथियों, हमारी इस नई श्रृंखला कट टू कट में एक बार फिर से आपका स्वागत करता हूं। आज का हमारा टॉपिक है mppsc prelims की यूनिट वन का मध्य प्रदेश के साहित्यकार। जी हां, आज के इस लेक्चर में हम मध्य प्रदेश से संबंधित सभी साहित्यकारों को देखने वाले हैं, प्राचीन कालीन, मध्यकालीन और आधुनिक। साथियों, कुछ भी हम शुरू करें उससे पहले यह जान लेना जरूरी है कि साहित्यकारों से संबंधित किस किस तरह के प्रश्न पूछे गए हैं और पूछे जा सकते हैं। सात बिंदु ऐसे हैं जिन्हें हमें कवर करना चाहिए। पहला बिंदु, किसी साहित्यकार का जन्म स्थान क्या है या वो किस क्षेत्र से संबंधित है। नंबर सेकंड, उनका मूल या वास्तविक नाम क्या है। नंबर थर्ड, उनकी कोई उपाधि है क्या। नंबर फोर, यदि उपाधि है या वो किसी के दरबारी थे तो वो किसके दरबारी थे, मतलब किस राजा ने उन्हें संरक्षण दिया। नंबर चार। नंबर पांच, उनकी प्रमुख रचनाएं कौन सी हैं। नंबर छह, कई रचनाओं के अंदर की जानकारी भी पूछ ली जाती है कि बताइए ये वाली चीज कहां वर्णित है। और नंबर सात, ये बहुत रेयर पूछा जाएगा, पर यह भी एक पॉइंट है जिसे ध्यान देना होगा कि कोई खास साहित्यकार किस समयावधि से संबंधित है। कई बार शताब्दी देके पूछ लिया जाएगा कि बताइए फलाने साहित्यकार किस कालखंड या किस शताब्दी से संबंधित हैं। तो ये सात बिंदुओं के इर्द गिर्द प्रश्न पूछे जा सकते हैं और इसी के आसपास पूछे जाते गए हैं अभी तक। तो शुरुआत इसी दिशा में हमें करनी होगी। और हम कुछ भी शुरू कर रहे हैं तो एक बात और स्पष्ट कर दूं, कट टू कट श्रृंखला का उद्देश्य आपको बहुत ज्यादा डिस्क्रिप्टिव जानकारियां देना नहीं है। कट टू कट का उद्देश्य है आपको टू द पॉइंट सटीक तथ्य उपलब्ध कराना और ऐसे बिंदुओं की ओर आपका ध्यान आकर्षित करना जो अमूमन आपसे छूट जाते हैं या आपके कंटेंट में समाहित नहीं हो पाते हैं। तो आपको क्या करना है, आप जब मेरा ये लेक्चर देखें तो मध्य प्रदेश के साहित्यकार वाला जो सेक्शन आपके पास होगा, जो कंटेंट आपके पास होगा, उसे आप ओपन करके बैठेंगे और आपको यह देखना है कि यहां ऐसी कौन सी मैं अतिरिक्त जानकारी आपको दे रहा हूं जो आपके पास नहीं है। यदि नहीं है तो उसे आपको एड ऑन कर लेना है और यदि है तो आपको यह देख लेना है कि पढ़ने के बाद यदि आप मेरा वीडियो देख रहे हैं तो आपको कितने तथ्य देखे हुए लग रहे हैं। तो उद्देश्य दो हैं, एक तो आपका रिवीजन कराना और नंबर सेकंड यदि कुछ अतिरिक्त है तो आपको प्रोवाइड करना। तो आइए शुरुआत करते हैं कट टू कट के अंतर्गत आज का हमारा टॉपिक मध्य प्रदेश के साहित्यकार। सबसे पहले चर्चा करेंगे प्राचीन कालीन साहित्यकारों में महाकवि कालिदास। साथियों, इनके संबंध में स्पष्ट नहीं किया हुआ है नोट्स में। क्षेत्र हम सभी जानते हैं उज्जैन क्षेत्र से संबंधित रहे हैं, संस्कृत के कवि लेखक रहे हैं और चंद्रगुप्त द्वितीय मतलब जिन्हें हम राजा विक्रमादित्य कहते थे उनके नौ रत्नों में से एक थे। ये तीन जानकारियां मैंने आपको मौखिक रूप में दे दी। ठीक, वो यहाँ पे लिखी हुई नहीं है, बाकी सबकी लिखी हुई है। चलिए इनकी रचनाएं देखते हैं सीधे। अब देखिए कालिदास की रचनाओं में क्या होता है, हम जरा इन्हें फॉर ग्रांटेड ले लेते हैं कई बार, मतलब इनकी रचनाओं को क्लासिफाई करके याद नहीं करते। देखिए हमें यह याद रखना होगा कि महाकाव्य के अंतर्गत इनकी कौन-कौन सी रचनाएं हैं। तो साथियों महाकाव्य में एक है रघुवंशम और एक है कुमार संभवम। ठीक, रघुवंशम में रघुकुल की जानकारी है, रघुकुल मतलब प्रभु राम का जो वंश है उसकी जानकारी उसमें दी हुई है। अच्छा, कुमार संभवम में क्या जानकारी है? कुमार संभवम में माता पार्वती, शिव, कार्तिकेय, इनके परिवार की पूरी जानकारी है। माता पार्वती के विवाह की, कार्तिकेय के जन्म की, ये सारी जानकारियां हैं। तो कुमार संभवम का संबंध भगवान शिव और मां पार्वती से है और रघुवंशम का संबंध रघुकुल मतलब श्री राम से है। यह आपको पता होना चाहिए। ये दोनों ही क्या है? महाकाव्य, ये सबसे जरूरी पता होना चाहिए। चलिए अगले हैं नाटक। साथियों नाटक के अंतर्गत तीन नाटक आपको स्पष्ट दिख रहे होंगे, मालविका अग्निमित्रम, अभिज्ञान शाकुंतलम और विक्रमोर्वशीयम। तो पहले तो ये याद कर लेना कि ये तीनों नाटक हैं, क्लियर। अच्छा, अब इसके अंदर की जानकारी देख लेते हैं। मालविका अग्निमित्रम जो है वो राजा अग्निमित्र जो पुष्यमित्र शुंग का बेटा था, ठीक, और मालविका इनका प्रणय कथा है, मतलब इनके प्रेम की, इनके अफेयर्स की जानकारी इसमें दी हुई है। अच्छा, इंपॉर्टेंट क्या है, ये कालिदास की पहली रचना मानी जाती है, नंबर वन। नंबर सेकंड, पहली नाट्य रचना मानी जाती है, ठीक, मेंशन करना है क्योंकि हम नाटक के अंतर्गत देख रहे हैं। तो कालिदास की पहली रचना या पहली नाट्य रचना यदि पूछी जाए तो मालविकाग्निमित्रम लगा देना, ठीक। अगला देखते हैं अभिज्ञान शाकुंतलम। तो साथियों राजा दुष्यंत और शकुंतला की कहानी का इसमें वर्णन है। अब कहानी क्या है मैं उस सब पे नहीं जाऊंगा क्योंकि श्रृंखला हमारी है कट टू कट सीधे बात करनी है, प्री ओरिएंटेड हो गए। चलिए, तो दुष्यंत और शकुंतला की कहानी का इसमें वर्णन है। अब इंपॉर्टेंट क्या है, इस रचना के कारण ही कालिदास को भारत का शेक्सपियर कहते हैं। सीधे प्रश्न आएगा, सीधे टिक लगा देना। अगला देखें विक्रमोर्वशीयम। साथियों एल साम्राज्य जो था उसके राजा का इसमें वर्णन है। राजा का नाम था पुरुरवा और उनका अप्सरा जो थी उर्वशी, उसके साथ जो प्रेम प्रसंग था उसकी जानकारी इसमें है। तो सीधे प्रश्न आएगा एल साम्राज्य की जानकारी किस रचना में है या पुरुरवा की जानकारी किस रचना में है, यह आपको पता होनी चाहिए। तीसरा सेक्शन हम देखेंगे कालिदास का खंड काव्य। साथियों फिर वही बात, आपको पता होना चाहिए कि खंड काव्य के अंतर्गत क्या क्या है। तो खंड काव्य के अंतर्गत दो चीजें हैं, ऋतु संहार और मेघदूतम। देखिए तीन चीजें देख ली, महाकाव्य, नाटक और खंड काव्य। महाकाव्य में क्या देखा, कुमार संभवम और रघु रघुवंशम। नाटक में क्या देखा, मालविकाग्निमित्रम, अभिज्ञान शाकुंतलम और विक्रमोर्वशीयम। और अब हम देख रहे हैं खंड काव्य, इसमें दो हैं, ऋतु संहार और मेघदूतम। ऋतु संहार की यदि मैं बात करूं तो सीधे प्रश्न आएगा कि कालिदास की ऋतु संहार में कितनी ऋतुओं का वर्णन है, छह ऋतुओं का वर्णन साथियों। और ये कालिदास की पहली काव्य रचना मानी जाती है। देखिए यदि नाट्य रचना पूछे तो मालविकाग्निमित्रम लगाना है, यदि काव्य रचना पूछे कालिदास की पहली तो ऋतु संहार लगाना है। और इसमें इन्होंने वसंत ऋतु को ऋतुराज की संज्ञा दी थी। ये अंदर की बात, अंदर का वर्णन, अंदर का जरूरी तथ्य आपको पता होना चाहिए। साथियों अगली रचना मेघदूतम, यक्ष जो था यक्ष द्वारा अपनी प्रेमिका को, जो कि उनसे दूर बहुत ज्यादा अंतराल पे विद्यमान थी, उन्हें संदेश भेजना था तो बादल के माध्यम से संदेश भेजा। ये बा, सारी बातें हम जानते हैं। ठीक, अब इंपॉर्टेंट क्या है, इसमें कालिदास ने प्रकृति का मानवीकृत वर्णन किया है। सीधे प्रश्न आएगा, कालिदास ने किस रचना में प्रकृति का मानवीकृत वर्णन किया, तो आंसर लगा देना मेघदूतम। और इसमें इन्होंने अमरकंटक के सौंदर्य का भी वर्णन किया। ये दो फैक्ट सीधे बनेंगे साथियों। हम जनरली ऊपर से इनकी रचनाएं देख लेते हैं जो कि हमें बचपन से याद है, तो हम जल्दी से आगे बढ़ जाते हैं। दो चीजों पे जरूर ध्यान देना, किस कैटेगरी के अंतर्गत है, नाटक है, खंडकाव्य है या महाकाव्य है। और नंबर सेकंड, इसके अंतर्गत बात क्या हो रही है, तो अमरकंटक के सौंदर्य का वर्णन कहां है, मेघदूतम में है। इसके अलावा प्रकृति का मानवीकृत वर्णन कहां है, वो भी मेघदूतम में है। छह ऋतुओं का वर्णन किसमें, ऋतु संहार में है। किस ऋतु को ऋतुराज की संज्ञा दी गई, तो बसंत ऋतु को दी गई। इस बात को ध्यान में रखना, मैं इसलिए बार बार रिकॉल कर रहा हूं आपके लिए। अगले राजा हैं राजा भवभूति। साथियों जन्म स्थान जैसा मैंने कहा इंपॉर्टेंट है, देख लीजिएगा, इनका है पदमपुर, मतलब विदर्भ क्षेत्र, ठीक, मतलब मध्य प्रदेश के बाहर। चलिए वास्तविक नाम यदि हम बात करूं तो श्रीकंठ इनका वास्तविक नाम है, और जो कन्नौज के शासक थे यशोवर्मन, ये उनके दरबारी थे। इन्हें भारती मिल्टन भी कहा जाता है। क्लियर? तो मैंने दरबारी बता दिए, वास्तविक नाम बता दी, ठीक। अच्छा, रचनाएं देखें इनकी, तो मालती माधव, महावीर चरितम, उत्तर रामचरितम, ये तीन इनकी रचनाएं हैं प्रमुख। और जो उत्तम रामचरितम है ये संस्कृत का पहला दुखांत नाटक माना जाता है। पहला दुखांत नाटक सीधे आएगा, टिक लगा देना। आगे बढ़ते हैं। बाणभट्ट की बात करें साथियों तो इनका भी जन्म देख लेते हैं। तो जन्म इनका हुआ था प्रीतिकूट गांव, जो कि पश्चिम पश्चिमी बिहार में है, ठीक। अन्य नाम की बात करूं तो अन्य नाम बहुत सारे हैं इनके, बाना दत्ता, बानाबत्ता, बनांचल केसरी। अच्छा, बनांचल केसरी क्यों कह रहे हैं, वो भी ब्रैकेट में लिखा हुआ है। प्राकृतिक चित्रण प्रस्तुत करने के कारण इन्हें बनांचल केसरी कह रहे हैं। अच्छा, वश्यवाणी, कवि चक्रवर्ती। अच्छा, कवि चक्रवर्ती किसने दी उपाधि, तो हर्षवर्धन ने दी, क्योंकि उसी के दरबार में थे और हर्षवर्धन के दरबारी थे। तो आपको पता होना चाहिए किसके दरबारी हैं, अतिरिक्त या अन्य नाम कौन कौन से हैं, तो बाना बत्ता, बनांचल केसरी, वश्यवाणी, कवि चक्रवर्ती। अच्छा, इनकी रचनाओं की यदि हम बात करें तो साथियों ऑब्वियसली हर्षवर्धन के दरबार में थे तो पहली रचना हर्षचरित लिखी, मतलब राजा हर्षवर्धन पर। इसके अलावा कादंबरी इन्होंने लिखा। अब कादंबरी का इंपॉर्टेंट क्या है, इसे दुनिया का पहला उपन्यास माना जाता है। प्रश्न घुमा के यह भी आ सकता है साथियों। इसके अलावा चंडी शतक, मुकुट तादितक और पार्वती परिणय, ये इनकी अन्य रचनाएं थी। चलिए आगे बात करें भरथरी, ये सब प्राचीन कालीन साहित्यकार चल रहे हैं। भरथरी की बात करें साथियों तो इनका जन्म देखिए, अब शताब्दी मेंशन है, जिस जिस साहित्यकार में शताब्दी मेंशन है, कालखंड मेंशन है, उनका कालखंड देखते चलना है, जैसा मैंने आपसे कहा स्टार्टिंग में। प्रश्न पूछा जा सकता है, कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। पांचवी शताब्दी से इनका संबंध है, उज्जैन से इनका संबंध है। इन्होंने कार्यस्थली अपनी रखी चुनार मतलब यूपी को, समाधि इनकी थी सरिस्का मतलब राजस्थान। देख रहे हैं, जन्म हुआ एमपी में, कार्यस्थली यूपी में और समाधि है राजस्थान में। तीन राज्यों को कवर कर रहे हैं, मतलब तीन राज्यों से संबंध है, इंपॉर्टेंट है, पता होना चाहिए। रचनाओं की बात करते हैं साथियों, शतक त्रय। अब शतक त्रय मतलब तीन तीन शतक लगाए, कौन कौन से? पहला नीति शतक, दूसरा श्रृंगार शतक और तीसरा वैराग्य शतक। नीति शतक में ऑब्वियसली धन, अहंकार, इस सबकी निंदा की गई है। नीतिगत जीवन किस तरह से जीना है उसकी बात की गई है। श्रृंगार शतक में श्रृंगार की बात हुई है और वैराग्य शतक में वैरागी हो जाने की बात हुई है। तो इस सब पे नहीं जाना है, पर शतक त्रय किसका है आपको पता होना चाहिए। अच्छा, इसके अलावा वाक्यपदी इनकी रचना है, इसे त्रिकांडी भी कहते हैं, यह पता होना चाहिए कि त्रिकांडी किसकी रचना है, क्योंकि वाक्यपदी जनरली हम याद कर लेते हैं। अच्छा, वाक्यपदी वृत्ति, फिर भाग वृत्ति, मीमांसा सूत्र वृत्ति, वेदांत सूत्र वृत्ति, महाभाष्य, दीपिका, शब्द धातु समीक्षा, मनसा सूत्र वृत्ति और भट्टी काव्य। तो एक बात दिमाग में रखना, जहां भी रचना के लास्ट में वृत्ति लिखा हुआ है तो वो भरथरी से संबंधित ही रहेगी। चलिए, गुरु इनके थे गोरखनाथ जी, पता होना चाहिए। कई बार किसी व्यक्ति के गुरु का नाम भी पूछ लिया जाता है, एग्जाम में पूछा गया है पहले भी। अच्छा, कई तथ्य ये भी कहते हैं कि जो चंद्रगुप्त द्वितीय थे या विक्रमादित्य थे, ये उनके बड़े भाई थे, ऐसा कई जगह कहा जाता है, पर इसका कोई एज सच स्पष्ट प्रमाण नहीं, कई जगह इस चीज का उल्लेख है। अच्छा, उज्जैन स्थित जो भरथरी की गुफा है वो इनकी योग साधना को दर्शाती। तो ये सब बातें इसलिए बता दी कि यदि कभी प्रश्न आ जाए कि भाई उज्जैन के राजा से किस साहित्यकार का संबंध है या किस साहित्यकार को उज्जैन के शासक होने का दावा किया जाता है, तो भरथरी आप लगाइएगा। चलिए आगे देखें, राजशेखर। साथियों, राजशेखर संबंधित एक बहुत इंपॉर्टेंट बात, पहली तो ये कि जो त्रिपुरी के कलचुरी वंश था, त्रिपुरी का कलचुरी वंश, उसके देव प्रथम, और जो गुर्जर प्रतिहार वंश था उसके महेंद्रपाल और महीपाल, तीन राजाओं के नाम मैंने लिए, इनके दरबारी रहे हैं। तो प्रश्न ये पूछा जाएगा, आपको वंश दे देंगे कि बताइए किस किस वंश ने इन्हें संरक्षण दिया। पहला मैंने क्या बोला, त्रिपुरी का कलचुरी वंश जो था उसका राजा देव प्रथम। इसके अलावा गुर्जर प्रतिहार जो वंश था इसके दो राजा महेंद्रपाल और महीपाल, ठीक, और महीपाल ही था जिसे इन्होंने कहा था उत्तरापति का स्वामी, वो हम हिस्ट्री में पढ़ते हैं। क्लियर? चलिए, इन लोगों ने इन्हें संरक्षण दिया। इनकी रचनाओं की यदि हम बात करें तो काव्य मीमांसा, कर्पूर मंजरी, बाल रामायण और बाल भारत।
ये सब इनकी रचनाएं थी, आपको पता होना चाहिए। एक आदमी रचना यदि आपको अतिरिक्त मिल रही है तो आप नोट डाउन करते चलें, ठीक। आगे आपको बहुत कुछ अतिरिक्त मिलने वाला है, इसमें तो इतना कुछ नहीं भी रहेगा पर आगे बहुत कुछ रहेगा, देखते जाएं। अच्छा, बॉक्स में देव पुरस्कार से संबंधित कुछ तथ्य लिखे हुए हैं। क्या है देव पुरस्कार? तो भैया हिंदी साहित्य के क्षेत्र में दिया जाता है, एक राष्ट्रीय स्तरीय पुरस्कार है। इसकी शुरुआत टीकमगढ़ के एक महाराज थे वीर सिंह जूदेव, इन्होंने की थी। क्लियर? और ये इंपॉर्टेंट है, एक रचना है हिम किरीटिनी, हम जानते हैं किसकी है, माखनलाल चतुर्वेदी। उन्हें देव पुरस्कार मिला था हिम किरीटिनी के लिए। कब मिला था उस सब पे मत जाइए, बट हिम किरीटिनी के लिए मिला था ये पता होना चाहिए। बाकी वाला फैक्ट इंपॉर्टेंट इतना नहीं है, बस इतना ही आपको इसमें करना है। चलिए, ये तो हो गई प्राचीन कालीन साहित्यकारों की बात। अब हम बात करेंगे मध्यकालीन साहित्यकारों की, उन्हीं पांच छह बिंदुओं के इर्द गिर्द। पहला नाम आपको दिख रहा होगा आचार्य केशव। साथ ही इनका अन्य नाम है रीतिकाल के प्रथम आचार्य, अलंकारवादी कवि, चमत्कारी कवि, कठिन काव्य का प्रेत, प्रथम कवि। मतलब इतनी शुद्ध और क्लिष्ट इनकी भाषा थी कि इन्हें कठिन काव्य का प्रेत तक कहा जाता था कि इतना कठिन काव्य लिखते हैं भाई साहब, किसी को समझ में ना आए। ठीक, अच्छा, जन्म इनका ओरछा में हुआ था और देखिए टाइम पीरियड इनका भी लिखा है तो पता होना चाहिए, 1555 ईस्वी लिखा है, मतलब 16वीं शताब्दी से इनका संबंध है, दिमाग में डाल लीजिए। संरक्षण इन्हें किसने दिया था? तो राजा इंद्रजीत सिंह ने दिया था और मुगल बादशाह जहांगीर के भी दरबारी रहे। तो हम बस इंद्रजीत पढ़ के आगे बढ़ जाते हैं, जहांगीर भी याद रखिएगा। इनकी रचनाएं देखें साहब, रसिक प्रिया, कवि प्रिया, रामचंद्रिका, वीर सिंह देव, विज्ञान गीता, रतन बाबनी, जहांगीर रस चंद्रिका, नख सिख वर्णन, राम अलंकृत मंजरी, छंदमाला, बारहमासा और विज्ञान गीता, इतनी सारी रचनाएं जरूर देखें। इनमें से ऐसी कौन सी है जो आपके कंटेंट के बाहर की है। चलिए अगला देखें, इनकी सर्वाधिक रचनाएं श्रृंगार रस में लिखी गई। चलिए अगला नाम देखें साथियों, पद्माकर या प्यारेलाल। जन्म सागर क्षेत्र, जैसा मैंने कहा सबका करना है। अन्य नाम है कवि शिरोमणि। अब इनकी रचनाएं देखते हैं। अब रचनाओं के अलावा भी कुछ इंपॉर्टेंट है इसमें, उस पर भी चर्चा करेंगे। पहले रचनाएं देखो। हिम्मत बहादुर विरुदावली, प्रताप सिंह विरुदावली, जगत विनोद सॉरी जग विनोद, जय सिंह विरुदावली, हितोपदेश, अली जाह प्रकाश, गंगा लहरी यमुना लहरी, राम रसायन, कवि पच्चीसी, प्रबोध पचासा, राजनीति की वंचनिका और पद्माभरण। इतनी सारी रचनाएं इंपॉर्टेंट है सब, देख लो आपके कंटेंट के बाहर की क्या है, लिख लो साथ साथ। अब इंपॉर्टेंट क्या बात है जरा देखना। जो अली जहां प्रकाश इनकी रचना है वो इन्होंने ग्वालियर नरेश दौलत राव सिंधिया की प्रशंसा में लिखी थी। यह पता होना चाहिए कि कौन सी रचना किस राजा के संदर्भ में लिखी गई। अगला देखें, वाल्मीकि रामायण का जो भाषा अनुवाद है वो इन्होंने राम रसायन के नाम से किया, ठीक। और जो जयपुर के महाराज थे जगत सिंह, उनके नाम पे लिखी इन्होंने जग विनोद, जो ये वाली रचना है, ये जग विनोद। तो इतनी सारी रचनाओं में तीन रचनाओं से संबंधित अतिरिक्त बिंदु थे जो मैंने आपको बताया। अगला देखें, भूषण नाम है। देखिए इतने सारे क्लासिफाई वे में पॉइंट लिखे हुए हैं, बिल्कुल कट टू कट, हर पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है। पहले इनका उपनाम देखें तो जटाशंकर, ये तो उपनाम है, पर वास्तविक नाम क्या है? घनश्याम। साथियों पुराने प्रश्न पत्र उठा के देख लो, साहित्यकारों के, व्यक्तियों के मूल नाम, वास्तविक नाम, ये सब पूछे गए हैं। चलिए इसके अलावा जो भूषण इनकी उपाधि है वो चित्रकूट के राजा रुद्रदेव सोलंकी ने इन्हें दी थी, ये पता होना चाहिए। अन्य नाम इनका एक माती राम भी है। तो अब कुछ भी दिखे, जटाशंकर दिख जाए, घनश्याम दिखे और अन्य नाम दिखे माती राम, ये सबका संबंध भूषण से है। ठीक, जन्म हुआ तिगवापुर मतलब कानपुर, और ये शिवाजी महाराज के समकालीन थे। अच्छा, अब शिवाजी महाराज के समकालीन थे तो रचनाएं देखें जरा इनकी। छत्रसाल दशक, शिवराज भूषण, भूषण उल्लास, भूषण हजारा, दूषण उल्लास, शिवा बाबनी, शिवाजी के शौर्य का वर्णन है इसमें, शिवा बाबनी। तो चूंकि शिवाजी के समकालीन थे तो शिवराज भूषण, भूषण उल्लास, शिवा बाबनी, ये सब शिवाजी को केंद्र में रख के इन्होंने लिखी। अच्छा, भाषा इनकी ब्रज थी, इंपॉर्टेंट नहीं है इतना। मुख्य बिंदु देखते हैं, इन्हें संरक्षण किसने दिया? तो राजा छत्रसाल ने दिया, क्योंकि जैसा मैंने कहा उनके सम्मान में इतनी सारी रचनाएं लिख दी, छत्रसाल दशक और ये सब। अच्छा, आगे देखें, बाकी ये सब देखने की जरूरत नहीं है कि किस रस में इन्होंने काव्य लिखा। अगला आते हैं राजा भोज। साथियों इनका जन्म हुआ था उज्जैन में। जी हाँ, राजा भोज का जन्म उज्जैन में हुआ था, ये क्लियर कट पता होना चाहिए, धार में कंफ्यूज नहीं होना। रचनाएं देखें, भोज प्रबंधन जो कि इनकी आत्मकथा थी, ये भी पता होना चाहिए। सरस्वती कंठाभरण, विद्या विनोद, सिद्धांत संग्रह, चारु चर्चा, समरांग सूत्रधार, ये सब इनकी रचनाएं हैं, ये पता होना चाहिए। ये सब थे साथियों मध्यकालीन साहित्यकार। अब आखिरी पैदान, आखिरी पड़ाव पे हम पहुंच गए हैं, जो कि है आधुनिक काल के साहित्यकार। देखें आधुनिक काल के साहित्यकार से संबंधित क्या-क्या मटेरियल, क्या-क्या कंटेंट हमारे पास आपके लिए है। पहला नाम है माखनलाल चतुर्वेदी, जिन्हें भारतीय आत्मा कहते हैं। देखिए जन्म बहुत जरूरी है इनका याद करना। 4 अप्रैल अठारह सौ नवासी, होशंगाबाद मतलब वर्तमान नर्मदापुरम के बाबई क्षेत्र में, ठीक। और ये जो बाबई है इसका नाम अब माखनलाल नगर हो गया है इन्हीं के नाम पे। अच्छा, देहांत इनका हुआ था 30 जनवरी 1968 में। रचनाओं की यदि हम बात करूं तो हिम किरीटिनी, वही जिसके लिए इन्हें देव पुरस्कार मिला, हिम किरीटिनी, हिम तरंगिनी। अब देखो इंपॉर्टेंट क्यों है, क्योंकि इसके लिए इन्हें साहित्य अकादमी अवार्ड मिला। प्लीज ये दोनों पता होना चाहिए, हिम किरीटिनी के लिए देव पुरस्कार और हिम तरंगिनी के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार।
माता युग चरण मरण ज्वार, छिजुरी काजल आज रही, धूम्र वलय, साहित्य देवता, अमीर इरादे गरीब इरादे, पांव पांव, कृष्ण अर्जुन, कला का अनुवाद, समय के पांव, चिंतक की लाचारी, समर्पण, धरा और बीजरे, वनवासी, आत्मदीक्षा, रंगों की बोली, वेणुलो गुंजे, पुष्प की अभिलाषा, दीप से दीप जले, कैसा छंद बना देती है, इतनी सारी रचनाएं। ठीक, आगे देखते हैं कुछ अन्य तथ्य माखनलाल चतुर्वेदी जी से संबंधित। जो पुष्प की अभिलाषा इनकी रचना है वो इन्होंने बिलासपुर जेल में लिखी थी। ठीक, इसके अलावा सर्वप्रथम इन्होंने प्रभा का संपादन किया और उसके बाद प्रताप और कर्मवीर नाम की पत्रिकाओं का भी संपादन किया। यह पता होना चाहिए, प्रभा, प्रताप और फिर कर्मवीर, यह पता होना चाहिए। अच्छा, पद्म भूषण इन्हें मिला उन्नीस में, पद्म भूषण मिला है, ये पता होना चाहिए। सीमित या चुनिंदा साहित्यकार ऐसे हैं जिन्हें ये प्राप्त हुआ है। चलिए आगे देखें, गजानन माधव मुक्तिबोध जो कि एक व्यंग्यकार थे। साथियों जन्म बहुत इंपॉर्टेंट है, श्योपुर में हुआ था 1917 में, तो श्योपुर 1917। अब रचनाएं देखो, चांद का मुंह टेढ़ा, एक साहित्यिक की डायरी, नई कविता का आत्मसंघर्ष, भारत इतिहास व संस्कृति, कामायनी एक पुनर्विचार, सतह से उठता आदमी, काठ का सपना, विपात्रा, भूरी भूरी खाक धूल, चंबल की छाती, भूल गलती, शक्ति के अंधेरे में, ब्रह्म राक्षस, नए साहित्य का सौंदर्य शास्त्र और नए निबंध, ये सब इनकी रचनाएं हैं। यदि हम अन्य तथ्य की बात करें तो तार सप्तक का पहला प्रतिष्ठित कवि ने कहा जाता है, सीधे आएगा गजानन माधव मुक्तिबोध लगा देना, तार सप्तक का पहला प्रतिष्ठित कवि। अगला नाम है सुभद्रा कुमारी चौहान जी। साथियों इनका जन्म प्रयाग में हुआ था 1904 में, जी हां, उत्तर प्रदेश से संबंधित हैं। शादी इनकी हुई थी लक्ष्मण सिंह जी से जो कि खंडवा के हैं, पर इनकी कर्मस्थली रही जबलपुर। तो तीन तीन क्षेत्रों से इनका संबंध है, प्रयाग, खंडवा और जबलपुर। अब देखें इनकी एक रचना है मुकुल, जो कि उनचालीस कविताओं का संग्रह है। बिखरे मोती, उन्मादिनी, त्रिधारा, सभा के खेल, सीधे साधे, झांसी की रानी, वीरों का कैसा हो बसंत, जलियांवाला बाग, नंदनवन सी फूल उठी, वह छोटी सी कुटिया मेरी, राखी की चुनौती, ये सब इनकी रचनाएं हैं। अब कुछ अन्य तथ्य देखते हैं। अब इनमें से आपको कुछ अतिरिक्त मिल रही हो रचना तो नोट डाउन करते चलें। अन्य तथ्य देखो, जो मुकुल इनकी रचना थी उसके लिए इन्हें दो बार और झांसी की रानी नाम की जो रचना थी उसके लिए एक बार सेक्सरिया अवार्ड मिल चुका है। क्लियर? ये पहली महिला थी साथियों जो असहयोग आंदोलन में भाग ली हुई थी। जी हां, गांधी के असहयोग आंदोलन में भाग लेने वाली पहली महिला। इसके अलावा हम जानते हैं झंडा सत्याग्रह में भी इन्होंने बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया था और कारावास भी काटा था, जेल भी गई थी। अगला नाम देखिए बालकृष्ण शर्मा नवीन, 1897, पता होना चाहिए, शाजापुर में इनका जन्म हुआ। रचनाएं देखें, उर्मिला, प्राणार्पण, कुमकुम, अपलक, रश्मि रेखा, क्वासी, विनोबा स्तवन, हम विषपाई जन्म के, ये सारी इनकी रचनाएं हैं। अब इनके कुछ अन्य तथ्य देखो, प्रताप और प्रभा इन दो के ये संपादक रहे थे, जैसे माखनलाल चतुर्वेदी जी रहे थे। क्लियर? वो प्रताप, प्रभा, कर्मवीर इस सब के रहे थे, ये प्रताप और प्रभा के थे। अच्छा, स्वतंत्रता सेनानी तो थे, इसके अलावा संविधान निर्मात्री सभा के सदस्य भी बने थे साथियों, और इन्हें राजभाषा आयोग का सदस्य भी बनाया गया था, आपको पता होना चाहिए। अच्छा, हरिशंकर परसाई, ये नीचे वाला इंपॉर्टेंट नहीं है कि लोकसभा और राज्यसभा के सदस्य रहे, ये मैटर नहीं करता, पर संविधान सभा के सदस्य थे, राजभाषा आयोग के सदस्य थे, ये थोड़ा इंपॉर्टेंट है। अच्छा, माखनलाल चतुर्वेदी हो गए, सरोज सुभद्रा कुमारी चौहान हो गई, बालकृष्ण शर्मा नवीन हो गए। अब देखते हैं हरिशंकर परसाई, जन्म है होशंगाबाद का जमानी गांव, होशंगाबाद जैसा मैंने कहा वर्तमान नर्मदापुरम। अब देखिए रचना इतनी सारी है इनकी, आपको जो रचना एक्स्ट्रा लग रही हो साथ में लिख लेना है अपने कंटेंट में। देखें, टॉर्च बेचने वाला, शिकायत मुझे भी है, भूत के पांव पीछे, तब की बात और थी, जैसे उनके दिन फिरे, रानी नागफनी की कहानी, तट की खोज, बेईमानी की परत, पगडंडियों का जमाना, सदाचार का ताबीज, हंसते हैं रोते हैं, वैष्णव की फिसलन, तिरछी रेखाएं, ठिठुरता हुआ गणतंत्र, विकलांग, सुन भाई साधु, एक लड़की पांच दीवाने, ज्वाला और बल, निठल्ले की डायरी, तुलसीदास चंदन घिसे, बोलती रेखाएं और काग भगोड़ा, ये सब इनकी रचनाएं हैं। साथियों, जबलपुर से वसुधा और प्रहरी, इसका इन्होंने संपादन किया। अगला नाम देखेंगे शरद जोशी जी का, जन्म 1931, उज्जैन, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। रचनाएं देखें, जीप पर सवार इल्लियां, फिर किसी दिन, परिक्रमा, दूसरी सतह, राह किनारे बैठ, पिछले दिनों यथासंभव, अंधों का हाथी, एक था गधा, मैं और केवल मैं, तिलिस्म और मैं, ये सब इनकी रचना है। देखिए ये सब अलग अलग है, मैं और केवल मैं, फिर तिलिस्म और फिर मैं। ठीक, अच्छा, पद्मश्री मिला इन्हें भी 1990 में। ठीक, इसके पहले अपन ने एक और देखे थे जिन्हें मिला हुआ था। तो देखो मैं क्या बोल रहा हूं, चुनिंदा है जिन्हें पद्मश्री पद्म भूषण मिले, तो आपको देखते चलना है किस साहित्यकार को पद्मश्री मिला है, किसको पद्म भूषण मिला है। चुनिंदा को मिला है तो दो चार नाम याद रखने में कोई दिक्कत नहीं होगी। इसके अलावा साहित्य अकादमी अवार्ड किस राइटर की किस पुस्तक को मिला, ये भी आप दो चार याद रख लेंगे तो कुछ नहीं जाएगा, बट इस पर प्रश्न बन सकता है। क्लियर है? चलिए आगे देखें, मुल्ला रामू जी। साथियों पूरा नाम है इनका मोहम्मद सिद्दीकी मुल्ला रामू जी। देखें जन्म 1896 भोपाल में हो गया। गुलाबी उर्दू इन्हीं के द्वारा ईजाद की गई, इन्हें गुलाबी उर्दू का जनक कहते हैं। अच्छा, अब इनकी रचनाएं देखेंगे। खवातीन अंगूरा, मुसाफिर खाना, औरत जात, शादी, लाठी और भैंस, शायर से जंग, दीवाने मुल्ला रामू जी, जिंदगी, इम्तिखाबे गुलाबी उर्दू, मजमुआ गुलाबी उर्दू, बीकालात गुलाबी उर्दू और गुलाबी शायरी। तो दो बातें जरा ध्यान रखना कि जहां भी गुलाबी उर्दू गुलाबी शायरी दिखे तो मुल्ला रामू जी लगा देना। औरत, विवाह, इस सबसे कुछ दिखे वो लगा देना। देखें शादी, औरत जात, ठीक है, शायर से जंग, अब औरत से ही जंग चलेगी। चलिए, तो वो सब इनने मेंशन किया। चले अन्य तथ्य जो इंपॉर्टेंट है कि उर्दू अकादमी जो है उसने अपने भवन का नाम इन्हीं के नाम पर रखा है, ये आपको पता होना चाहिए। इसके अलावा कुछ नहीं। चलिए आगे बढ़े। आचार्य नंद दुलारे वाजपेयी, साथियों जन्म मगरायर मतलब उन्नाव यूपी, मध्य प्रदेश के उज्जैन से इनका संबंध था। इनकी रचनाएं देखें सर, हिंदी साहित्य 20वीं शताब्दी, नए प्रश्न, आधुनिक साहित्य, राष्ट्रभाषा की कुछ समस्याएं, राष्ट्रीय साहित्य, निबंध, प्रकीर्णिका, हिंदी साहित्य का आधुनिक युग, आधुनिक साहित्य सृजन और समीक्षा, रीति और शैली, फिर महाकवि सूरदास, महाकवि निराला, प्रेमचंद, रस सिद्धांत, हिंदी साहित्य का संक्षिप्त इतिहास, जयशंकर प्रसाद। दिमाग में यह रखना है कि जो बड़े-बड़े नाम हैं पहले तो वो मेंशन कर लेना है, सूरदास, महाकवि निराला, प्रेमचंद, जयशंकर प्रसाद, इन सबसे रिलेटेड इन्होंने कुछ ना कुछ लिखा। क्लियर? तो वो नाम आए तो आप आचार्य नंद दुलारे वाजपेयी लगा देना। इसके अलावा हिंदी साहित्य, निबंध, उसकी आधुनिकता, उसके संघर्ष, इससे रिलेटेड कुछ दिखे तो भी आप आचार्य नंद दुलारे वाजपेयी लगा देना। देखिए प्रीलिम्स का पूरा खेल ये है कि आपको पूरी चीजें बिल्कुल एज it is रटी हुई हो, ये पॉसिबल नहीं है। आपको थोड़ा सा देखना है कि किस दिशा में व्यक्ति लिख रहा है, उस तरह से भी आप बहुत करीब आंसर के हो सकते हैं। ठीक, चलिए अगला देखें, शिव मंगल सिंह सुमन। देखें भैया, उत्तर प्रदेश से इनका भी संबंध है। अच्छा देखो अब इनने क्या किया, हिल्लोल, जीवन के गान, प्रलय सृजन, विश्वास बढ़ता ही गया, आँखें नहीं भरी, बिंद हिमालय, मिट्टी की बारात, वाणी की व्यथा, कटे अंगूठे सी, वंदन वारे और प्रकृति पुरुष कालिदास। मतलब जीवन का संघर्ष, दुख, पीड़ा को सहना, इस सबसे रिलेटेड यदि कुछ लगे आपको तो आप शिव मंगल सिंह सुमन लगा दीजिएगा। देखे ना, प्रलय सृजन, विश्वास बढ़ता ही गया, पर आँखें नहीं भरी, कटे अंगूठे, कटे अंगूठे सी, क्या है ये? मतलब एक संघर्ष जीवन का और व्यक्ति सह रहा है उसको। पूरी बात इसके इर्द गिर्द है। चले अगला नाम देखें, भवानी प्रसाद मिश्र, 1913, टिगरिया ग्राम, होशंगाबाद। ये रट लेना है बिल्कुल। रचनाएँ देखें, गीत फरोश, गांधी पंचशती, दूसरा सप्तक, चकित है दुख, अंधेरी कविताएँ, बुनी हुई रस्सी। अब देखो बुनी हुई रस्सी के लिए ना साहित्य अकादमी अवार्ड मिला, अब ये इंपॉर्टेंट है। इससे पहले माखनलाल चतुर्वेदी जी की एक रचना का हमने मेंशन किया था, ये देखते चलना, ठीक। इसके अलावा खुशबू के शिलालेख, अनाम तुम आते हो, इदम मैं, नीली रेखा, तूस की आग, त्रिकाल संध्या, ये सब इनकी रचनाएँ हैं। और इन्होंने भी 1942 के भारत छोड़ो आंदोलन में भाग लिया था और कल्पना नामक मासिक पत्रिका का इन्होंने प्रकाशन किया था। तो कल्पना नामक मासिक पत्रिका यदि आपसे पूछी जाए तो आप इनका नाम लगा देंगे। अगला देखें, बाल कवि बैरागी, इनसे रिलेटेड mppsc prelims में प्रश्न पूछा जा चुका है, यदि आप विगत वर्षों के प्रश्न पत्र देखें। पहला देख लेते हैं, इनका जन्म 1931, मनासा नीमच क्षेत्र से इनका संबंध है। वास्तविक नाम है नंदराम दास, यही पूछा गया था। साथियों रचना की बात करें तो गीत, दर्द दीवानी, दो टूक, भावी रक्षक देश के, आओ बच्चों गाओ बच्चों, दर्द दीवानी, जूझ रहा हिंदुस्तानी, गौरव गीत, सरपंच, ललकार, दीवट पर दीप, गन्ने मेरे भाई, अपनी गंध नहीं बेचूँगा, ये इनकी रचना है। मालती जोशी की बात करें तो जन्म इनका महाराष्ट्र के औरंगाबाद में हुआ था। इनका उपनाम शिव मंगल सिंह सुमन जी ने दिया, जो कि है मालवा की मीरा। प्रश्न आ सकता है कि मालवा की मीरा किसे कहा गया और किसने कहा। चलिए रचनाएँ देख लेते हैं इनकी भी।
वो तेरा घर ये मेरा घर, मोरी रंग दे चुनरिया, एक और देवदास, बेटे की मां, सांस सांस पर पहरा बैठा, प्रतिदान, कोख का दर्प, मोह भंग, आउटसाइडर, प्रॉब्लम चाइल्ड, उसने नहीं कहा, आस्था के आयाम, प्यार के दो पल बहुत हैं, औरत एक रात है, पिया पीर ना जानी, रहीमन धागा प्रेम का, और आखिरी प्रेम को परखा भी तो जाता है, तो आखिरी नाम है परख। चलिए, तो ये इनकी रचनाएं हैं। मतलब एक महिला का दर्द इसमें दिख रहा है कि प्रॉब्लम चाइल्ड, ठीक, औरत का दर्द, ठीक, कोख का दर्प, ठीक, एक और देवदास, एक बेटे की मां, सांस सांस पर पहरा बैठा। तो इस तरह से आपको, मैं क्या बोल रहा हूं, बिल्कुल कंठस्थ चीजें हो, ये पॉसिबल है ही नहीं। आप कम से कम 20 से 30 बार पढ़ते हैं ना, तब ये चीजें बिल्कुल कंठस्थ होती हैं, और आप पढ़ना छोड़ते हैं फिर एक बार दिमाग से उतर जाती है। आपको क्या करना है, आपको थोड़ा ये देखना है कि किस दिशा में ये राइटर लिख रहा है, उसके इर्द गिर्द भी आप यदि टिक लगा दिए या उतना भी आपने सोच लिया तो आपका सही हो जाएगा आंसर। ठीक, चंद्रकांत देवतले, जन्म की बात करें, बैतूल से इनका संबंध है। रचनाएं देखें इनकी, हड्डियों में छिपा ज्वर, ज्वर मतलब बुखार, दीवारों पर खून से, अगला लकड़बग्गा हंस रहा है, रोशनी के मैदान की तरफ, भूखंड तप रहा है, हर चीज में आग बताई गई थी, पत्थर की बेच, इतनी पत्थर रोशनी, पत्थर फेंक रहा हूं और उजाड़ संग्रहालय, ये इनकी रचनाएं हैं। अगला नाम देखें अमृत लाल बेगड़। क्या करना है आपको, कुछ आपको यदि अतिरिक्त रचनाएं प्राप्त हो रही हैं तो आपको उन्हें नोट डाउन करते चलना है अपने कंटेंट में। अमृत लाल बेगड़ की बात करें, जन्म इनका जबलपुर में हुआ था, ईयर इनका करने की आवश्यकता नहीं। इन्हें नर्मदा पुत्र भी कहा जाता है। इनकी तीन प्रमुख रचनाएं हैं, सौंदर्य की नदी नर्मदा, अमृतस्य नर्मदा और तीरे तीरे नर्मदा। साथियों, अमृतलाल बेगड़ जी का संबंध हिंदी के अलावा गुजराती से भी है और 2018 में इनका निधन हो गया। तो नर्मदा पुत्र के नाम पे इनका नाम पूछा जाएगा। तीन रचनाएं बहुत इंपॉर्टेंट, सौंदर्य की देवी नर्मदा, अमृतस्य नर्मदा और तीरे तीरे नर्मदा। अगला देखें कवि प्रदीप। साथियों, जन्म उज्जैन, बिल्कुल रट लेना है। प्रमुख रचना दूर हटो ये दुनिया वालों हिंदुस्तान हमारा है। ए मेरे वतन के लोगों, आप सभी जानते हैं उन्नीस सौ बासठ में भारत चीन युद्ध के दौरान शहीदों के लिए इन्होंने लिखा था। और इनका मूल नाम जो बहुत इंपॉर्टेंट है, रामचंद्र नारायण द्विवेदी। रामचंद्र नारायण द्विवेदी हो सकता है एग्जाम में आ जाए, जैसे बाल कवि वैरागी जी का आ गया था। अगला देखें राम कुमार वर्मा। साथियों, इन्हें हिंदी एकांकी का जनक कहते हैं। बस इतना याद रखना, हिंदी एकांकी का जनक या हिंदी साहित्य का एकांगी सम्राट। तो एकांगी जहां दिख जाए आप राम कुमार वर्मा लगा दीजिएगा।
बशीर बद्र साहब देखें, पूरा नाम है इनका सैयद मोहम्मद बशीर, बहुत शानदार लेखक है, राइटर हैं। इनकी प्रमुख रचनाएं देखें, उजाले अपनी यादों के, उजालों की परियां, आस, रोशनी के घरौंदे, हिंदी तुम्हारे लिए और कोच। अगला नाम है अनिल माधव दवे, ये एक पर्यावरणविद रहे हैं, ठीक। प्रमुख इनकी रचनाएं देखें, इनकी रचनाएं हैं नर्मदा समग्र। अब जरा कंफ्यूज नहीं होना, अमृतलाल बेगड़ की भी रचनाएं नर्मदा से रिलेटेड हैं, इनकी भी एक है नर्मदा समग्र, कंफ्यूज नहीं होना। <laughs> उनकी थी अमृतस्य नर्मदा, तीरे तीरे नर्मदा, ठीक। इनकी है नर्मदा समग्र। शिवाजी व स्वराज, सृजन से विसर्जन तक, ये तीन इनकी प्रमुख रचनाएं हैं, नर्मदा समग्र, शिवाजी व स्वराज और सृजन से विसर्जन तक। साथियों उज्जैन के बड़नगर से इनका संबंध रहा। अनिल माधव दवे एग्जाम में पूछा जा सकता है। बस तीन नाम और हम देखने वाले हैं, जरा देखें। <clears throat> कामता प्रसाद गुरु, संबंध है सागर से। साथियों हिंदी भाषा में पहला पूर्ण और सबसे मान्य व्याकरण इन्हीं ने रचा, ऐसा माना जाता है, ठीक है। अगला नाम है गिरिजा कुमार माथुर, संबंध इनका अशोकनगर से। इनकी प्रमुख रचनाएं देखो, मंजीर, हम होंगे कामयाब एक दिन, मैं वक्त के सामने, ये तीन इनकी प्रमुख रचनाएं हैं। और देखो मैं वक्त के सामने को भी साहित्य अकादमी अवार्ड प्राप्त है। चलिए, तो ये तीन रचनाएं बता चुका हूं मैं अभी तक पूरे लेक्चर में जिन्हें साहित्य अकादमी अवार्ड मिला है। तो तीन रचनाओं को ध्यान में रखना कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। और यदि प्रश्न आ गया है वाला तो चुनिंदा लोगों से ही बनने वाला है, ये मेरी गारंटी है, ठीक। आगे बढ़ते हैं। अशोक वाजपेयी, साथियों श्री राम परिहार, श्री राम परिहार एक नाम रह गया। नीमाड़ी साहित्य का इतिहास, कहे जन सिंघा, ये दो इनकी प्रमुख रचनाएं हैं, ठीक। अशोक वाजपेयी छत्तीसगढ़ के दुर्ग से संबंध है, एक पतंग अनंत और तत्पुरुष, ये इनकी रचनाएं हैं। मध्य प्रदेश से जुड़ा हुआ है छत्तीसगढ़, तो इंपॉर्टेंट है ये नाम भी, ये मत सोचिएगा कि छत्तीसगढ़ के हैं तो हम नहीं पढ़ेंगे, इनको जरूर देख लीजिएगा अशोक वाजपेयी को। क्लियर। ये थे प्रमुख साहित्यकार, उनके मूल नाम, उनकी उपाधियां, उन्हें किस राजा ने संरक्षण दिया, वो किस समय अवधि के हैं, उनकी रचनाएं क्या हैं, उनकी रचनाओं में खास क्या है। क्लियर। ये छह सात बिंदुओं को हमने कवर किया और कोशिश की to the point, cut to cut कुछ तथ्य आप तक हम पहुंचा दें, ताकि यदि आपके पास इनमें से किसी तथ्य की कमी हो तो आप अपने कंटेंट में उसे ऐड ऑन करके उसको और ज्यादा गुणवत्तायुक्त बना लें। बहुत बहुत धन्यवाद।